बैंकर, स्वागत है आपका आज के करंट अफेयर एक्सप्रेस में। तो वीडियो शुरू करने से पहले आपको करना है हमारे चैनल को सब्सक्राइब, इस वीडियो को लाइक और शेयर अपने दोस्तों और व्हाट्सएप ग्रुप्स में, और आप कर सकते हैं हमें फेसबुक, टेलीग्राम, इंस्टाग्राम, ट्विटर किसी भी प्लेटफॉर्म पर फॉलो डेली अपडेट्स के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं आज की video. When is the World Press Freedom Day is observed? विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस कब मनाया जाता है? तो ये हर साल 3 मई को मनाया जाता है। अंतर्राष्ट्रीय समुदाय को सूचित करने के लिए 3 मई को विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस प्रतिवर्ष मनाया जाता है कि प्रेस की स्वतंत्रता और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता मौलिक मानव अधिकार है। इस बात को आ, मतलब वर्ल्ड वाइड सेलिब्रेट किया जाता है। विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस 2019 का मुख्य उत्सव 1 से 3 मई 2019 तक अदीस अबाबा में हो रहा है। इस वर्ष के आयोजन का समग्र विषय चुनाव और लोकतंत्र में मीडिया की भूमिका है। तो मीडिया को हमेशा से गाइस माना गया है कि मीडिया में लोग अपना विचार जो है बिना किसी डर के, बिना किसी दबाव के रख सकते हैं। तो इसी को सेलिब्रेट करते हुए हर साल 3 मई को मनाया जाता है वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम डे। और इस साल का जो थीम है जो आपको याद रखना है वो है कि चुनाव और लोकतंत्र में मीडिया का क्या रोल होता है। चलिए बढ़ते हैं आगे। Who won the gold medal in Ali Aliev wrestling tournament held in Kaspiysk Russia in 2019? 2019 में रूस के कास्पिस्क में आयोजित अली अलीयेव कुश्ती टूर्नामेंट में किसने स्वर्ण पदक जीता? तो ये है बजरंग पुनिया। बजरंग पुनिया ने रूस के कस्पिस्क में आयोजित अली अलीयेव कुश्ती टूर्नामेंट में स्वर्ण पदक जीता। अपने अंतिम बाउट में उन्होंने पुरुष के पैंसठ किलोग्राम फ्री स्टाइल में रूसी विक्टर रेडिसन को तेरह आठ से हराया। 25 वर्षीय बजरंग पुनिया इस समय विश्व कुश्ती रैंकिंग में नंबर एक स्थान पर हैं। चलिए देख लेते हैं अगला question. Which state has recorded the highest death per lakh of the population 66 per 1 lakh due to the due to tuberculosis और which is also known as TB? किस राज्य में टीबी के कारण प्रति लाख जनसंख्या छियासठ प्रति एक लाख जनसंख्या में सबसे अधिक मौतें दर्ज हुई हैं? यहाँ का मतलब है, मतलब पर एक लाख आदमियों पे छियासठ लोगों की मृत्यु टीबी की वजह से हुई है। तो ये राज्य है सिक्किम। ट्यूबरक्लोसिस भारत की सबसे घातक संक्रामक बीमारियों में से एक है। इनसे 2012 और 16 के बीच करीब तीन लाख के करीब जीवन आ, मतलब जीवन जाने का दावा किया जाता है। सिक्किम और हिमाचल प्रदेश में प्रति एक लाख की आबादी पर उच्च मृत्यु दर्ज की गई है। सिक्किम में टीबी के कारण प्रति लाख जनसंख्या में छियासठ प्रति एक लाख मतलब छियासठ लोग प्रति एक लाख की जनसंख्या में सबसे अधिक मौतें दर्ज की गई हैं। चलिए देखते हैं अगला question. Which country has has issued an official order to freeze the assets and impose a travel ban on Jaish e Mohammed chief Masood Azhar? किस देश ने जैश ए मोहम्मद प्रमुख मसूद अजहर पर यात्रा प्रतिबंध लगाने और उसे प्रतिबंधित करने का आधिकारिक आदेश जारी कर दिया है? तो यह है पाकिस्तान।
पाकिस्तान ने जैश ए मोहम्मद प्रमुख मसूद अजहर पर यात्रा प्रतिबंध लगाने और उसे प्रतिबंधित करने का आधिकारिक आदेश जारी कर दिया है। यह कदम संयुक्त राष्ट्र द्वारा उसे वैश्विक आतंकवादी घोषित करने के बाद आया है, जब चीन ने अमेरिका, अमेरिकी और फ्रांस द्वारा उसे ब्लैकलिस्ट करने के प्रस्ताव पर अपनी पकड़ बना ली है। पाकिस्तान स्थित अजहर पर हथियार और गोला बारूद बेचने या खरीदने पर भी प्रतिबंध लगा दिया गया है। तो चलिए देखते हैं अगला question, which of the following has become second biggest smartphone maker in the world in May 2019। निम्नलिखित में से कौन सी मई 2019 में दुनिया का सबसे दूसरा बड़ा स्मार्टफोन निर्माता बन गया है? तो ये बन गया है Huawei technologies company. Huawei technologies company ने एप्पल इंक को पछाड़कर दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा स्मार्टफोन निर्माता बन गया है। रिसर्च फर्म आईडीसी के अनुसार नेटवर्किंग दिग्गज ने एक साल पहले शिपमेंट को 50% तक बढ़ा दिया था। सैमसंग दुनिया की सबसे बड़ी स्मार्टफोन निर्माता कंपनी है। तो यहाँ पर याद रखने वाली बात आपके लिए ये है कि नंबर वन जो है पूरे वर्ल्ड में फ़ोन बनाने के मामले में वो है सैमसंग। अभी दूसरा जो हो गया है वो हवाई, और हवाई ने किसको पीछे किया है? तो हवाई ने एप्पल इंक को पीछे किया है। चलिए बढ़ते हैं आगे। Roche Diabetes Care RDC has unveiled an integrated diabetes management solution IDMS in India by introducing the app. Roche Diabetes Care RDC ने ऐप की शुरुआत करके भारत में एकत्रित मधुमेह प्रबंधन समाधान आईडीएमएस का अनावरण किया है। तो इस ऐप का नाम क्या है? इसका ऐप का नाम है my sugar. Roche Diabetes Care RDC ने माई शुगर ऐप की शुरुआत करके भारत में एकत्रित मधुमेह प्रबंधन समाधान आईडीएमएस का अनावरण किया है। यह Accu-Chek instant blood sugar glucose monitoring system के साथ है और इसका उद्देश्य रोग के प्रभावी प्रबंधन से को कंट्रोल करना है। यह मधुमेह वाले लोगों को इष्टतम चिकित्सा के लिए एक सहयोगी, एकत्रित और व्यक्तिगत दृष्टिकोण प्रदान करेगा। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं आगे। Where was a huge peace meeting aimed at finding an exit from Afghanistan war concluded in May 2019। मई 2019 में अफगानिस्तान के युद्ध से बाहर निकलने के उद्देश्य से एक विशाल शांति बैठक कहाँ हुई? तो ये बैठक हुई काबुल में। 3 मई 2019 को काबुल में अफगानिस्तान के युद्ध से बाहर निकलने के लिए के उद्देश्य से एक विशाल शांति बैठक हुई। इसने लगभग 3200 धार्मिक और आदिवासी नेताओं, राजनेताओं, प्रतिबंधियों, तालिबान के साथ शांति समझौते पर बातचीत करने के लिए इसको इसका आयोजन किया गया था। बैठक तालिबान के रूप में होती है जो इन वार्ताओं में नहीं थे। इस सप्ताह अलग से दोहा में अमेरिकी शांति दूत के साथ बैठक और भी होगी। ठीक है, तो चलिए बढ़ते हैं आगे। Which country is at the top position in the ICC test ranking 2019? ICC test ranking 2019 में कौन सा देश शीर्ष स्थान पर है? तो ये है हमारा देश भारत।
इंडिया ने आईसीसी टेस्ट रैंकिंग में अपना शीर्ष स्थान बरकरार रखा और विश्व की दूसरी सर्वश्रेष्ठ ओडीआई टीम बनने के लिए दो अंक प्राप्त किए हैं। दुबई में जारी नवीनतम वार्षिक रैंकिंग में इंग्लैंड नंबर एक दिवसीय नंबर एक पर है, एक दिवसीय टीम में बना रहा। न्यूजीलैंड ने भारत को दो अंकों से पीछे ले जाने के लिए टेस्ट रैंकिंग में तीन अंक हासिल किए। चलिए बढ़ते हैं आगे। Who has been appointed as the first independent women director of Bombay Stock Exchange? Bombay Stock Exchange की पहली स्वतंत्र महिला निदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो ये किया गया है जयश्री व्यास को। बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज ने अपनी पहली स्वतंत्र महिला निदेशक जयश्री व्यास को नियुक्त किया है। व्यास 1986 से अहमदाबाद महिला सेवा सहकारी BANK अहमदाबाद के प्रबंधन निदेशक के रूप में कार्यरत चार्टर्ड अकाउंटेंट रही हैं। उन्होंने 2001 में सेवा BANK में पहली वित्तीय पुनरावृत्ति कार्यक्रम में मदद की थी। चलिए देखते हैं अगला question, which city has emerged as the top choice for Indian investors? कौन सा शहर भारतीय निवेशकों के लिए शीर्ष विकल्प के रूप में उभरा है? तो ये है यूनाइटेड किंगडम का लंदन। लंदन, दुबई और सिंगापुर जैसे अन्य शहरों से आगे भारतीय निवेशकों के लिए शीर्ष पसंद में के रूप में उभरा है। ब्रिटिश की राजधानी में भारतीय कंपनियों द्वारा निवेश 2018 में सर्वकालिक उच्च स्तर पर पहुंच गया है। 2018 में यूएस में 51 और यूएई में 32 से आगे बावन परियोजना परियोजनाओं के साथ भारत एफडीआई को आकर्षित करने के लिए यूके जो है वो सबसे पसंदीदा चॉइस बन गया है इंडियन इंडियन इन्वेस्टर्स का। यूके में भी, यूके की जो कैपिटल है लंदन वो, ठीक है। Now it's time for question of the day. From which of the following monuments has a huge chunk of lime plaster from its southwest minar broke and fell into the ground? निम्नलिखित में से किस स्मारक से दक्षिण पश्चिम मीनार से चूना का प्लास्टर एक विशाल हिस्सा टूट कर गिर गया और ज़मीन पर गिर गया, ठीक है। तो ये है चार मीनार जिससे ये गिर गया, ये जो क्या बोलते हैं प्लास्टर का हिस्सा है वो गिर गया है। तो इसका आंसर आ, क्या है? ताजमहल है, गोलकोंडा है, चार मीनार है या किंग कोठी पैलेस है। इनमें से कोई एक है इसका आंसर जिसको आपको लिखना है कमेंट सेक्शन में। तो yes guys, that's it for today. Thank you so much for watching. PDF जो है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, रेड कलर का जो ऑप्शन है वो आपका आंसर्स है, ज़रूर डाउनलोड कर लीजिएगा। आप हमसे जुड़ सकते हैं ऑनलाइन ऑफलाइन किसी भी माध्यम से। आप, आप हमारा नंबर और एड्रेस यहाँ पे देख सकते हैं और हमें फॉलो करना ना भूलें फेसबुक, टेलीग्राम, इंस्टाग्राम, ट्विटर पे। So that's it for today. Thank you so much for watching. Stay tuned to Be Banker.